लो दोस्तों आज पनाते हैं माराष्ट्र की स्पेशल पक्वान जिसे पिटला कहा जाता है इसमें बेसन का आटा इस्तिमाल होता है और ये जटपट बन जाता है तो आए देखते हैं इसे बनाने की आसान सी विदी तैयारी में हम लेंगे दो मीडियम साइज बारी काट के हरी मिर्च डाल के एक मिनिट भूनेंगे फिर डालेंगे एक चमच तेल और उसके बाद एक मिनिट फिर से भूनेंगे जालेंगे आदा छोटा चमच नमक और गैस बंद कर देंगे फिर एक ग्लास की मदद से पैन पे ही हरी मिर्च और लेसन को बारिक कर लेंगे ऐसे बारीक होने पे प्लेट पे निकाल ले फिर उसी पैन में 7-8 चमच तेल डालेंगे तेल करम होने पे जीरा डालेंगे जीरा तड़कने पे डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज प्याज कुछ सेकिंद स्पून है फिर डालेंगे एक चोथाई चमच नमक इसे प्याज जल कुछ सेकंग्स भूणगे फिर डालेंगे आद्धा छोटा चमच हल्दी पाउडर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे डालेंगे फिर अराधन या बारीक कटा हुआ कुछ सेकिंज बूनेंगे और डालेंगे दो से तीन चमच बूने हुए मुंखफली का पाउडर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और फिर डालेंगे दो ग्लास पानी पानी डालने पे गैस की फ्लेम हाई कर दे और एक उबाल आने दे पानी में ऐसा उबाल आने पे फिर गैस की फ्लेम लो कर दे और हाथ में बेसन लेके इस तरह पानी में डालते जाए और चमच की मदद से लगाता चलाते जाए ताके गुठलिया ना बने लगबग 2-3 मुठी बेसन का आटा डालने पे इतना गाड़ा हो जाए तो चमच की मदद से अच्छी तरह से मिला ले ताके कोई गुठलिया ना रहे फिर गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करके ढख दे दो से तीन मिनिट बाद खोले आप देखोगे कि बेसन का रंग थोड़ा बदल गया है और साइड से तेल भी छुटने लग गया है इसी समय एक से दो चमच घी डाले अच्छी तरह से मिक्स कर ले और ढखते मीडियम फ्लेम पे दो मिनिट रखते और गैस की फ्लेम बंद कर दे और लो तयार है माराष्ट की स्पेशल डिश पिठला इसे चुवार की रोटी के साथ खाया जाता है रोटी की रेसिपी आपको हमारी वीडियो के आखिर में जोड दी जाएगी तो ज़रूर बनाए और हमें लाइक और कॉमेंट करके बताए यह रेसिपी आपको कैसे लगी थैंक यू